सभी को जय हिंद। मैं नितिन निकोडे स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel mission NCC the way of success में। आप सभी एनसीसी कैडेट के लिए आज एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। आप में से बहुत सारे कैडेट का एक सपना होता है, वो इंडियन आर्मी में ऑफिसर बनना चाहता है, दो स्टार अपने कंधे के ऊपर लगाना चाहता है। तो आप सभी का भी सपना जो है वो आज पूरा हो सकता है, क्योंकि आप सभी कैडेट्स के लिए एनसीसी स्पेशल एंट्री स्कीम की जो नोटिफिकेशन है वो आउट हो चुकी है। तो इसके लिए कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, ठीक है, ये सारी चीजें आपको बताने वाला हूं। साथ में आपको इसमें किसी भी प्रकार का रिटन एग्जाम नहीं देना पड़ता है, ना तो आप में इसमें किसी भी तरीके का फिजिकल टेस्ट देना पड़ता है। बस आपको जो है वो ऑनलाइन एप्लीकेशन करना है, आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा और आपके घर सीधा कॉल लेटर आएगा और आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। तो इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, हर एक चीजों को बिल्कुल बारीक तरीके से आप सभी को समझाने वाला हूं। ओके, तो NCC special entry scheme 57 course April 2025 2025 के लिए है। Short service commission non technical for men and women, okay, including wards of battle casualties for army personnels. Okay, application are invited from unmarried male and unmarried female. बच्चों इसके लिए जो है आप मेल हो या फीमेल हो दोनों भी अप्लाई कर सकते हो। बस टर्म्स एंड कंडीशन याद रखना, आप अनमैरिड होना चाहिए, आपकी शादी नहीं होनी चाहिए। ओके, यानी कि गर्ल्स और बॉयज दोनों भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हो, याद रखना। नेशनलिटी जो है वो आपकी अननेशनल और उसके साथ साथ अनमैरिड मेल एंड फीमेल दोनों याद रखना। नेशनलिटी आपकी इंडियन होनी चाहिए। अब बात करेंगे बच्चों एज लिमिट के बारे में। तो एज लिमिट है 19 से लेकर 25 वर्ष के बीच में अगर आपकी उम्र है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। अब एक बात आपको याद रखना है बच्चों, 1 जनवरी 2025 तक आपकी एज जो है वह 25 वर्ष तक आपकी होनी चाहिए, उसके बाद नहीं। ओके, अब एक दूसरी कंडीशन भी आपको याद रखना पड़ेगा, बॉर्न not earlier than 2 January 2000। Okay, तो भैया 2000 के पहले का आपका जन्म नहीं होना चाहिए, जैसे कि 1997, 1998, ओके, 1999, ऐसे आपका डेट ऑफ बर्थ नहीं होना चाहिए। 2 जनवरी 2000 बाद का चलेगा। ओके, उसी के साथ साथ बच्चों not later than 1 January 2006, यानी कि 1 जनवरी 2006 के बाद का नहीं होना चाहिए। It means 2007, 2008, okay, 2009, ऐसे आपका डेट ऑफ बर्थ नहीं होनी चाहिए, ये याद रखना। 2 जनवरी 2000, उसके बाद में 1 जनवरी 2006 के बीच में आपका डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए, ये याद रखना। अब तीसरी बात बच्चों, आ, आपका जो टेंथ क्लास की जो मैट्रिकुलम या सेकेंडरी स्कूल एग्जामिनेशन का जो सर्टिफिकेट होता है उसके ऊपर जो डेट ऑफ बर्थ है वही डेट ऑफ बर्थ जो है आपको इस फॉर्म में आपको फिल करना पड़ेगा और वही एक्सेप्ट किया जाएगा, याद रखना। ओके, अब दूसरी बात बात करेंगे बच्चों, अभी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है, तो एनसीसी सी सर्टिफिकेट होल्डर्स के लिए सबसे पहले एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करेंगे। डिग्री ऑफ रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी और equivalent with aggregate of minimum 50% marks taking. Okay, तो बच्चों इसमें बोला क्या गया है, आप जो है आ, आपके पास डिग्री होनी चाहिए। इसका मतलब ये है कि भैया आपका फाइनल कंप्लीट होना चाहिए, ठीक है। अगर आपके पास आपका फाइनल ईयर कंप्लीट है, आपके पास डिग्री आ चुकी है तो बहुत अच्छी बात है। डिग्री में याद रखना 50% आपको स्कोर करना पड़ेगा बच्चों, 50% से आपकी डिग्री बननी होनी चाहिए। ओके, मतलब एग्रीगेट आपको जो है वो 50% से आपकी डिग्री बनी हुई होनी चाहिए। या दूसरी बात याद रखना, और या तो अगर आप प्री फाइनल ईयर में हो, it means कि बच्चा आपका फाइनल ईयर कंप्लीट नहीं हुआ है, आप अभी पेपर देने वाले हो और आपका फाइनल ईयर जो है वो अभी होने वाला है कुछ महीनों के बाद, मतलब आप मान के चलो आप बीए कर रहे हो, बीकॉम कर रहे हो, बीएससी कर रहे हो, तो आप प्री फाइनल ईयर में हो, मतलब आपने फर्स्ट ईयर क्लियर कर लिया है, सेकंड ईयर क्लियर कर लिया है, अब मान लो आपका थर्ड ईयर है, अब थर्ड ईयर का मान लो आपका सेमेस्टर सिक्स है या किसी का आप थर्ड ईयर में हो, तो भैया आप लास्ट सेमेस्टर में भी जो है वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। मतलब मैं मैं ग्रेजुएशन में हूँ, ठीक है, मेरा लास्ट ईयर है ग्रेजुएशन का, तो मैं फॉर्म भर सकता हूँ, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट मेरे जो फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर के जो मार्क है वो 50% होना चाहिए। मेरे को फर्स्ट ईयर में भी 50% और सेकंड ईयर में भी मेरे 50% जो है वो मार्क्स मेरे बनने चाहिए, तब आ, मेरे को किसी भी हालत में जो है वो फाइनल ईयर तक जो है पचास परसेंट मेरे को स्कोर करना पड़ेगा, ये तो याद रखना सभी। ओके, अब प्री फाइनल ईयर में हो तब भी आपको चांस मिलेगा, बट पचास परसेंट से अगर आपके कम है तो आपका जो है वो जो फॉर्म है वो कैंसिल किया जाएगा, इस बात को भी याद रखेंगे। ओके, तो ये दो चीजें, प्री फाइनल ईयर में हो तब भी दे सकते हो एग्जाम, अगर फाइनल ईयर हो चुका है तब भी जो है आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो, दोनों भी चीजें याद जरूर रखें। अब बात करेंगे सर्विस इन एनसीसी। भैया अगर आपके पास I think should have serve for minimum two three years. बच्चों जब आप फॉर्म भर रहे हो तो आपके पास सी सर्टिफिकेट कंप्लीट होना चाहिए, ये तो आप सभी को पता ही है, सी सर्टिफिकेट होगा तभी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। अब बात करेंगे ग्रेडिंग। अब ग्रेडिंग सी सर्टिफिकेट तो है लेकिन ग्रेड भी तो उसमें चाहिए, तो बच्चों आपका मिनिमम बी ग्रेड होना चाहिए, ठीक है। अगर आप इसके लिए अप्लाई करना चाहते हो तो मिनिमम बी ग्रेड आपके पास होना चाहिए, याद रखना। अब दूसरी बात, ठीक है, applicant who are not holding NCC C cert और provisional NCC certificate on the date of application, मतलब एक बात याद रखना बच्चा, आप आज फॉर्म भरने जा रहे हो, ठीक है, साइबर कैफे में आज फॉर्म भरने जा रहे हो, तो मान लो आपके पास सी सर्टिफिकेट आ गया है तो आप 100% इस फॉर्म को भर सकते हो। मान लो आपके पास सी सर्टिफिकेट नहीं आया लेकिन आपके पास प्रोविजनल सर्टिफिकेट आया है, तब भी आप जो है वो इस फॉर्म को भर सकते हो, ठीक है। मतलब आज की डेट में, आज की तारीख में जब आप फॉर्म भरोगे ना आज, तो आपके पास प्रोविजनल सर्टिफिकेट या ओरिजिनल सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, अब प्रोविजनल सर्टिफिकेट आपके पास है, आपने फॉर्म भर दिया, जब आपका एसएसबी इंटरव्यू होगा उस दिन आपके पास आपका ओरिजिनल सी सर्टिफिकेट आपका होना चाहिए। अदरवाइज अगर सी सर्टिफिकेट ओरिजिनल वाला नहीं होगा तो आपका जो है फॉर्म कैंसिल किया जाएगा, आपको एसएसबी इंटरव्यू देने का मौका नहीं मिलेगा, इस बात को याद रखना, ठीक है। तो आपके पास प्रोविजनल है अभी, तब भी आप भर सकते हो, याद रखना सभी। अब बात करेंगे बच्चों, फिर थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात है, for the qualified graduate candidates of the degree course. मतलब देखो आपको मैंने बता दिया 50% से आपकी डिग्री बनी होनी चाहिए। अब 1 अप्रैल 2025 तक जो है वो आपके पास आपकी डिग्री आ जानी चाहिए बच्चों, याद रखना, ठीक है। 1 अप्रैल 2025 तक आपके पास आपकी डिग्री जो है वो आ जानी चाहिए। आपको किसी भी हालत में डिग्री सर्टिफिकेट या प्रोविजनल सर्टिफिकेट आपको जो है डीजी एनसीसी को प्रोवाइड करना पड़ेगा। 1 अप्रैल 2025 तक आपके पास डिग्री आ जानी चाहिए। अब बात हो रही है for the candidate studying in final year of the degree course, मतलब आप प्री फाइनल ईयर में हो तब भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो, लेकिन 1 अप्रैल 2025 तक किसी भी हालत में आपके पास आपकी डिग्री या प्रोविजनल सर्टिफिकेट आ जाना चाहिए, तब भी जो है वो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। तारीख याद रखना, 1 अप्रैल 2025 तक डिग्री आ जानी चाहिए। ओके, चलो यहाँ पे फिर से लिखा है all final year appearing candidate whose final year या final semester exam will be scheduled after 1 April 2025 are not eligible to apply for this course। मतलब बच्चा, जो भी बच्चा, जिस भी बच्चे का फाइनल ईयर का पेपर 1 अप्रैल 2025 के बाद होने वाला है, वो इसके लिए अप्लाई नहीं कर पाएगा। सिंपल सी बात है। अगर आपके फाइनल ईयर के जो एग्जाम है वो 1 अप्रैल 2025 के बाद अगर है तो आप इसके लिए अप्लाई नहीं कर पाओगे, इस बात को भी याद जरूर रखिएगा। ओके, तो बाकी चीजें मैंने आपको यहाँ पे बता दी हैं, ठीक है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन भी मैंने आपको बता दिया है। उसी के साथ साथ बच्चों वैकेंसी की बात करेंगे तो भैया 70 वैकेंसी में से जो है वो 63 वैकेंसी जो है वो मेंस के लिए, मतलब बॉयज के लिए जो वैकेंसी है वो 63 है। जनरल कैटेगरी, इसका मतलब जनरल कैटेगरी का मतलब ये है उसमें ओबीसी, एसबीसी, एसटी, वीजेएनटी सारे कैटेगरी वाले आ गए, ठीक है। जितने भी है ना जनरल कैटेगरी में सभी आ गए, ठीक है। वो सभी को मिला करके 63 वैकेंसी है। वुमेन्स के लिए मतलब महिलाओं के लिए जो है, जो अपनी गर्ल्स कैडेट है उनके लिए 5 वैकेंसी है, इस बात को याद रखना। इसमें भी सारे कास्ट आ जाएगी, 5 सभी कैटेगरी को मिलाकर के 5 वैकेंसी आपको इसमें देखने को मिलती है। एक जो है वो वार्ड्स ऑफ बैटल कैजुअलिटीज के लिए है और इसमें 7 जो है वो वार्ड्स ऑफ बैटल कैजुअलिटीज के लिए, इस बात को याद रखना। लेकिन एनसीसी वालों के लिए 63 बॉयज एंड 5 जो है वो गर्ल्स के लिए, इतना याद रखेंगे सभी। ओके, बाकी जो है वो चीजें आप यहाँ पे पढ़ सकते हो। ट्रेनिंग कितने दिन की होगी, रैंक प्रमोशन कैसे होगा, उसके बाद में पेमेंट कितना मिलेगा, ये सारी चीजें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। और दूसरी चीज बच्चों यहाँ पे आपको ध्यान देने वाली ये है, आ, ओके, आपका जो फॉर्म है, अब फॉर्म की तारीख हम डिस्कस करते हैं। आपका जो फॉर्म है ऑनलाइन एप्लीकेशन, इसका कब से शुरू हो चुका है बच्चों? 11 जुलाई 2024 से इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन शुरू हो चुका है और इसका लास्ट डेट जो है वो 9 अगस्त 2024 से पहले आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन करना पड़ेगा, आपको फॉर्म भरना पड़ेगा। सिंपल सी बात है, आपके पास एनसीसी का सी सर्टिफिकेट चाहिए या आपके पास एनसीसी का प्रोविजनल सी सर्टिफिकेट चाहिए। ग्रेजुएशन में 50% मार्क चाहिए। अगर आप प्री फाइनल ईयर में हो तब भी आप फॉर्म भर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन 1 अप्रैल 2025 तक आपके पास आपका ग्रेजुएशन की जो डिग्री है वो आपके पास आ जानी चाहिए, ठीक है। और इसके लिए सिर्फ एनसीसी वाला ही अप्लाई करेगा, विदाउट एनसीसी वाले के लिए ये कोई फॉर्म नहीं है। अगर आपके पास एनसीसी सर्टिफिकेट है सी वाला तो आप इसके लिए अप्लाई करेंगे, और सी में भी बी ग्रेड है तो ही अप्लाई करोगे। ओके, कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में मुझे पूछ लेना। उसी के साथ साथ अब आप में से बहुत सारे बच्चे हैं जो आने वाले एग्जाम में ए ग्रेड लेना चाहते हैं, बहुत सारे बच्चे बी सर्टिफिकेट का एग्जाम देंगे, सी का एग्जाम देंगे। उन बच्चों को मैं रिकमेंड करता हूँ ये हमारी MISSION NCC की बुक जो आपको Amazon एंड Flipkart पे मिल जाएगी। अगर बी के एग्जाम में अल्फा लेना चाहते हो, सी के एग्जाम में ए ग्रेड लेना चाहते हो, तो अभी अपने लिए बुक ऑनलाइन ऑर्डर करो और अपनी पढ़ाई आज से शुरू कर दो। ओके, और अधिक पढ़ाई के लिए आप MISSION NCC का जो एप्लीकेशन है गूगल प्ले स्टोर पे आपको मिल जाएगा, वहां से एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना और अपनी पढ़ाई आज से शुरू कर देना। ओके, तो तब तक के लिए मुझे इजाजत दीजिए। आपका कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिए। मिलता हूं नेक्स्ट वाली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।